लुद्याना दी सफल महिला कारोबारी रजनी बेक्टर नूँ पिछले दिनी पदम श्री आवाड नार नवाजया गया है उना करीब 42 साल पहला 300 रपए विच ओवन खरीद के आपने कार्तों बिसकुट अते केक बनाओन दा काम शुरू की तासी ते आज उना दा कारोबार टाई 1000 क्रोडर पए ते पुझ के एक वड़ी कंपनी विच तबदील हो चुकाए पेशेक रिपोर्ट कोई 40 साल पहला अपने कार्तों बिसकुट ते केक बनाओन दा काम शुरू करनवाली संती शेरलो दे अनादी वसनीग सनतकार अते कारोबारी रजनी बेक्टर बेकरी दी दुनिया विच जाने पछाने नाए उना बेकरी दी दुनिया विच अपनी पछान स्थापत कीती अते क्रीमिका नादे बिसकुट कुकीज अते बेकरी दा होर्समान देश विदेश विच लोग का दी पसांद बन गया रजनी बेक्टर नू बीते दीनी राश्ट्रपती वलो सनत अते वपार दे खेतर वेच विलखन कारगुजारी लई पदमश्री नाल सन्मान कीता गया रजनी बेक्टर ने अपनी मेहनत समर्पण अते जिनून नाल मुकाबले दे इस दौर विच भी बेकरी दिंगा बेहतरीन बसना त्यार करके देश विलेशा विच अपना नाब बढया अते आज रजनी बेक्टर मेला उदमियली प्रेणना सो तते एक बेहतरीर मिसाल बन गेने पदमश्री सनमान हांसल करन तो बाद लुजाना विच दूरदशनाल गालबात कर दिया अते सफलता जरूर मिल दिये उना दस्या की उना दे उतपाद सिर्फ देश भी ची नहीं सो गो विदेशा विच भी काफी प्रचलत ने रजनी बेक्टर दस्याने की उना क्वालिटी नाल कदे समझाता नहीं की था 1978 में मैंने स्टार्ट किया था और आज तो 2021 हो गया तो बहुत साल हो गए हैं ज़्यदा जब भढ़ाओ की तरफ हमें आई हो 90 से बाद में बहुत ज़्यदा उपर को गए हैं और आस्ता आस्ता करते करते हैं बहुत उपर जाते रहे हैं तो यही सफ़ा था जो बहुत अच्छा रहा तक्रीफों के साथ भी रहा अच्छाई की तरफ भी रहा तबी आगी को गए हैं आमोदी जी ने मेरे को कहा आपने मिलेeleri को खाना ने खिलाया तो मैं एक न को यहां तो नहीं खिला सकती है उपको तो बिजनस के बारे में वी बात की उन्होंने सारी बहुत अच्छी तर्य से जो उनका में उनका चिहरा और उनका और उनका मैं के अच्छु patents बच्चों को मैंने भी कभी जिंद्गी में निगलेक्ट ने किया, मैंने बच्चों के सामने काम भी ने किया।